दोस्तो जीप मेरीडियन को भार्टे बजार में पेस कर दिया गया है ये एक सेबन सिटर एमपी भी है जो की कॉमपस पर आधरित है जीप मेरीडियन को मैं में लॉंच किया जाना है कमपनी ने इसे एक नई दिजाइन आकरशक इंट्रियर आधुनिक फीसर्स और दिजल की फीसर्स के बारे में फीसर्स की बात करें तो इसमें आपको 10.25 का दिजिटल इंस्टुमेंट कंचल देखने को मिलते हैं 10.1 इंच की तच्किन इंपरेंट्मेंट सिस्टेम भी इसमें दी गई है साथ ही में डूल जोन क्लाइमिट कंट्रोल 360 डिग्री सराउंड व्यू क इंजिन के बारे में जीट मेरिडियान में आपको 2 लिटर, 4 सिलिंदर, मल्टी जेट तर्बो डिजल इंजिन देखने को मिल जाते हैं जो की 6 स्पीद मैनुएल और 9 स्पीद ऑटोमेटिक के साथ आता है इसके ऑटोमेटिक में ओल वील ड्राइब का विकल पिलता है इसके स साथी इस SUV में कई ड्राइब मोथ, सेंद, माथ, स्टोन और ओटो ड्राइब मोथ दिया गया है तो चलिए आप बात कर लेते हैं तोयोता फोर्टुनर के बारे में तोयोता फोर्टुनर पेट्रोल और डिजल दोनों इंजिन ऑप्शन में एवलेबल है इसकी पेट्रोल वर और 500 Nm टॉर्क है दोनों ही इंजिन के साथ 6-speed manual और 6-speed automatic gearbox का ऑप्शन भी रखा गया है हाला कि all wheel drive का ऑप्शन इसमें केवल डिजल इंजिन के साथ ही दिया गया है फोर्टुनर कार दो विरियंट स्टेंडर्ड और लेजंडर में एवलेबल है स्टेंडर्ड वरियंट में 8-inch और लेजंडर्ड वरियंट में 9-inch डिस्प्ले दिया गया है जो Android Auto और Apple CarPlay connectivity सपोर्ट करता है साथ ही में 11 स्पीकर वाला ZBL Surround System, Ambient Lighting, Wireless Charging, Kick to Open Tailgate और लेजंडर्ड वरियंट में 360-degree camera जैसे fissures दिया गया है तो आप इन दोनों में से कौन से कार पिक करेंगे आप कमेंड में जरूर लिखिया कर भीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को स्यार करना ना भूले और हमारे स्टेल को भी आपता पत सब्सक्राइब करके हमारे साथ जूर जाईए तब तक के लिए जै हिंद जै भारत